नमस्कार दोस्तों, welcome to BYJU'S government exam prep platform. दोस्तों आज हम लोग this Day In History में बात करेंगे 13 सितंबर, यानी 13 सितंबर के इतिहास की चर्चा करेंगे। एक एक करके आइए डिस्कशन करते हैं जो कि आपकी परीक्षा के दृष्टिकोण से लाभदायक सिद्ध हो सकता है। तो दोस्तों सबसे पहला है आज के इतिहास में, खासकर 13 सितंबर का इतिहास, यानी 13 सितंबर के दिन घटना हुई थी 1929 को। Jatin Das died after 63 days of hunger strike in Lahore jail. दोस्तों आपको पता होगा कि लाहौर अब कहां है, पाकिस्तान में है। यानी जब भारत स्वतंत्र हुआ 1947 में, 14 अगस्त 1947 को पाकिस्तान एक अलग राज्य बना। तो यहां पर चर्चा हम लोग कर रहे हैं जतिन दास की। यानी दोस्तों जतीन्द्र नाथ दास 1904 यानी 1904 में इन यह पैदा हुए थे। इनको जतिन भी लोग कहते थे। यह कलकत्ता में जन्म हुआ था इनका। बहुत कम उम्र में बंगाल का क्रांतिकारी ग्रुप अनुशीलन समिति, दोस्तों इसको तो सुना ही होगा आप लोगों ने, अनुशीलन समिति ज्वाइन कर लिया था। मात्र 16 वर्ष की उम्र थी जब आंदोलन के चलते दो बार यह जेल जा चुके थे। गांधी जी के असहयोग आंदोलन में भी यह चले गए थे। 1929 में आज ही के दिन इनकी मृत्यु हुई थी। दोस्तों 14 जून सन 1929 में जतीन्द्र अरेस्ट किए गए और लाहौर जेल में उन्हें डाल दिया गया। उन्होंने कबूल कर लिया था कि उन्होंने बम बनाए भगत सिंह और बाकी साथियों के लिए। वहां जेल में भारतीय राजनैतिक कैदियों की हालत एकदम खराब थी। उसी तरह के कैदी यूरोप के हों तो उनको कुछ सुविधाएं मिलती थी। यहां के लोगों की जिंदगी नरक बनी हुई थी। उनके कपड़े महीनों नहीं धोए जाते थे। तमाम गंदगी में खाना बनता और परोसा जाता था। ऐसे में तंग आकर के जतिन नाथ दास, जतिन दास ने हंगर स्ट्राइक शुरू कर दी दोस्तों। और 15 जून 1929 से यह हड़ताल चली और 63वें दिन जाकर के उनकी मृत्यु हो गई। तो स्वर्ण अक्षरों में इनका नाम रचा गया है दोस्तों, ध्यान रखेंगे, बहुत ही महत्वपूर्ण व्यक्तित्व थे। अगला है महत्वपूर्ण 1948 में deputy prime minister of India Vallabh Bhai Patel. जैसा कि आप लोग जानते हैं इनको आयरन मैन ऑफ इंडिया कहा जाता है, भारत का लौह पुरुष के नाम से इन्हें जाना जाता है। तो दोस्तों इन्होंने बहुत सारी, जब भारत 1947 में स्वतंत्र हुआ तो बहुत सारी रियासतों यानी पाँच सौ बावन रियासतें लक्ष्मीकांत में दिया गया है, उसी के आधार पर कई जगह पर पाँच सौ बासठ भी रहता है, 562 रहता है, ध्यान रखिएगा। तो 552 में 549 जो रियासतें थी, प्रिंसली स्टेट था, वह विलय तो कर लिया, लेकिन तीन रियासतें थीं जिसमें हैदराबाद, जूनागढ़ और तीसरी जो महत्वपूर्ण रियासत थी जम्मू कश्मीर। तो उसमें से जैसे जम्मू कश्मीर इंस्ट्रूमेंट बाई एसेसन, जिसे कहा जाता है विलय पत्र पर हस्ताक्षर के द्वारा, जूनागढ़ का मीन्स बाय रेफरेंडम यानी जनमत संग्रह के आधार पर, और तीसरा हैदराबाद। तो हैदराबाद 1948 में ही आज ही के दिन स्थानांतरित किया गया था दोस्तों। 13 सितंबर, ध्यान रखेंगे 13 सितंबर से लेकर के 1948 तक, यानी 13 सितंबर 1948 से लेकर के 17 सितंबर, इवन 17 सितंबर को ही हैदराबाद के निजाम हाथ जोड़कर खड़े हो गए। किसके सामने? वल्लभ भाई पटेल साहब के सामने। और 18 सितंबर को 1948 को, 18 सितंबर 1948 को हैदराबाद का विलय हो गया। दोस्तों इसमें कहा जाता है कि बहुत सारे लोग की मृत्यु हुई, दसों हजार लोग मारे गए थे इस युद्ध में। इसे कहा जाता है बाई पुलिस एक्शन, यानी पुलिस कार्रवाई के द्वारा हैदराबाद का विलय किया गया। और इस ऑपरेशन का नाम था, ध्यान रखिएगा दोस्तों, ऑपरेशन पोलो इसका नाम था। याद रखिएगा कि आंध्र प्रदेश की जो हैदराबाद रियासत है सबसे बड़ा राजघराना था। ऐसा माना जाता है कि इतना अधिक धन था इस निजाम के पास कि छह गुना, यानी आज देखिए कि अंबानी के पास 40 अरब डॉलर की संपत्ति है और ब्रिटिश पत्रिका ने यह अनुमान लगाया था कि इस निजाम के पास 236 अरब डॉलर का धनराशि है। तो ये बहुत बड़ा राजघराना था। यहाँ पर 85% मुस्लिम थे और दोस्तों जिन्ना और मुस्लिम लीग इसे भड़का रखा था, इसीलिए स्वतंत्र राज्य के रूप में रहना चाहता था। और यह सरदार पटेल के लिए पेट में कैंसर की भांति था। भारत की आजादी के होने के बाद यह पेट में कैंसर की तरह था, इसलिए वह लगातार हैदराबाद को विलय करने में लगे हुए थे। उसी समय जिन्ना साहब की मृत्यु हुई और सरदार पटेल साहब ने सैनिक कार्रवाई कर दी। हालाँकि पाकिस्तान कोशिश कर रहा था युद्ध में भाग लेने का, लेकिन उनके जनरल ने मना किया कि हमारे पास हथियार नहीं है। तो इस तरह से दोस्तों याद रखिएगा, ऑपरेशन पोलो के तहत विलय किया गया। और पोलो क्यों? क्योंकि विश्व में सबसे अधिक पोलो के मैदान हैदराबाद में, उस समय 17 पोलो के मैदान पाए जाते थे। याद हो जाएगा दोस्तों। अगला है, सरकार ने राष्ट्रीय मानवाधिकार आयोग बनाने का फैसला किया था आज ही के दिन 1992 में। और दोस्तों बहुत ही महत्वपूर्ण बात यह है कि 12 अक्टूबर उन्नीस को इसका गठन कर दिया गया। किसका? मानवाधिकार आयोग का। और ध्यान रखिएगा, इसमें काफी आमूलचूल परिवर्तन हुआ है, यानी याद रखिएगा the protection of human right amendment bill 2019 में ढेर सारी बातें चेंज हो गई हैं। पहले क्या होता था, सुप्रीम कोर्ट का चीफ जस्टिस ही बनता था, रिटायर्ड जस्टिस ही, चीफ जस्टिस ही बनता था इसका मानवाधिकार आयोग का अध्यक्ष। लेकिन अब संशोधन के बाद मुख्य न्यायाधीश के अलावा किसी ऐसे व्यक्ति को भी आयोग के अध्यक्ष के रूप में नियुक्त किया जा सकता है जो उच्चतम न्यायालय का न्यायाधीश रहा हो, सुप्रीम कोर्ट का जस्टिस रहा हो। दोस्तों, राज्य आयोग के सदस्यों की संख्या को भी बढ़ाकर दो से तीन कर दिया गया है, ध्यान रखिएगा। और मानवाधिकार आयोग में राष्ट्रीय पिछड़ा वर्ग आयोग के अध्यक्ष, राष्ट्रीय बाल अधिकार संरक्षण आयोग के अध्यक्ष और दिव्यांगजनों हैंडीकैप संबंधी मुख्य आयुक्त को भी सदस्य के रूप में इसमें सम्मिलित अब किया जाएगा। ध्यान रखिएगा दोस्तों, राष्ट्रीय और राज्य मानवाधिकार आयोगों के अध्यक्षों और सदस्यों का जो कार्यकाल होता था पहले पांच वर्ष का होता था, लेकिन इस अमेंडमेंट के बाद ध्यान रखिएगा अब यह तीन वर्ष का हो गया है। तो इसे महत्वपूर्ण है बिंदु, इसे ध्यान रखेंगे दोस्तों। तो संशोधन से क्या लाभ होंगे? पेरिस सिद्धांत के आधार पर इस प्रस्तावित संशोधन से राष्ट्रीय आयोग के साथ साथ राज्य आयोगों की भी स्वतंत्रता, बहुलवाद, मानवाधिकारों के प्रभावी संरक्षण तथा उनको संवर्धन करने हेतु बल मिलेगा। और दोस्तों 20 सितंबर 1993 को संयुक्त राष्ट्र महासभा ने मानव अधिकारों के संरक्षण हेतु पेरिस समझौते को अपनाया था। तो पेरिस समझौता भी यहां जानते रहिएगा। और हमारे यहां 12 अक्टूबर 1993 को national human commission right commission का स्थापना किया गया था। और दोस्तों इसका हेडक्वार्टर कहां है? न्यू दिल्ली में है, याद रखेंगे, नई दिल्ली में इसका हेडक्वार्टर है। अब चर्चा करते हैं नेक्स्ट टॉपिक की, वह है नेक्स्ट पॉइंट है विश्व हॉकी संघ का गठन आज ही के दिन 1971 में किया गया था दोस्तों। विश्व हॉकी यानी अंतरराष्ट्रीय मैदानी हॉकी प्रतियोगिता, जिसे अंतरराष्ट्रीय हॉकी महासंघ कहा जाता है दोस्तों, 1971 में इसकी स्थापना की गई थी। इसके अलावा महिला विश्व कप का भी आयोजन किया जाता है, जिसकी 1974 से शुरुआत हुई थी। तो दोस्तों महिला विश्व कप महिला अंतरराष्ट्रीय हॉकी महासंघ के तत्वाधान में आयोजित किया जाता है। सबसे ज्यादा बार विश्व कप पाकिस्तान ने चार बार जीता है। भारत ने केवल एक बार विश्व कप 1975 में जीता था। ऑस्ट्रेलिया और नीदरलैंड ने तीन तीन बार और जर्मनी ने दो बार विश्व कप जीता है हॉकी का। ध्यान रखेंगे दोस्तों, तो यह बहुत ही महत्वपूर्ण है। और अब यहां पर एक और भी बिंदु ध्यान रखेंगे कि इसकी स्थापना कब हुई थी, 1971 में। तो इस तरह से आज मात्र 4 से 5 ही यह पॉइंट रहे हैं। आज के दिन ज्यादा इंपॉर्टेंट हमें नहीं दिखा, जो आपके एग्जाम ओरिएंटेड दिखा उसी को बिंदुओं को मैंने चर्चा किया। इसी पर आधारित आइए प्रैक्टिस क्वेश्चन देखते हैं। Which revolutionary died after 63 days from a hunger strike in Lahore jail? यानी लाहौर जेल में भूख हड़ताल से 63 दिनों के बाद किस क्रांतिकारी की मृत्यु हो गई थी? तो दोस्तों किसकी थी? जतिन दास की। नेक्स्ट है who was the first deputy prime minister of India? Bharat का पहला उप प्रधानमंत्री कौन था? दोस्तों आपको पता ही होगा, सरदार वल्लभ भाई पटेल। अगला है राष्ट्रीय मानवाधिकार आयोग की स्थापना कब हुई थी? तो 12 अक्टूबर 1993 को हुई थी। 1992 में फैसला लिया गया था, ध्यान रखेंगे दोस्तों। नेक्स्ट है राष्ट्रीय मानवाधिकार आयोग का वर्तमान में अध्यक्ष कौन है? तो जस्टिस एच एल दत्तू हैं, रिटायर्ड चीफ जस्टिस हैं, ध्यान रखेंगे। अगला है राष्ट्रीय मानवाधिकार आयोग का अध्यक्ष किसे बनाया जाता है? तो पहले आंसर क्या होता था? सेवानिवृत्त मुख्य न्यायाधीश, लेकिन अब परिवर्तन हो गया 2019 से, तो सुप्रीम कोर्ट का कोई भी न्यायाधीश बनाया। ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है दोस्तों, यह परिवर्तन हुआ है, करंट से इसको जोड़ सकते हैं, ध्यान रखिएगा। नेक्स्ट है विश्व हॉकी संघ का गठन कब किया गया था? 1971 में, आज ही के दिन, जैसा कि खबर से ही लिया है। तो इस तरह से आज हमने महत्वपूर्ण ऐतिहासिक दिन की चर्चा की और जो कि उसी से संबंधित प्रश्नों को भी लिया। आशा करता हूं कि आज का यह भी वीडियो आप लोगों को अच्छा लगेगा और दोस्तों अच्छा लगे तो प्लीज लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना ना भूलें। थैंक यू दोस्तों।